हेलो दोस्तों, तो आज हम समझने वाले हैं difference between air cooler and air conditioner. तो AC और कूलर में क्या डिफरेंस क्या है, कई लोगों के दिमाग में ये क्वेश्चन होता है, तो हम आज समझने वाले हैं कि हमारे पास AC और कूलर में हमारे पास डिफरेंस क्या होता है। भाई साहब, ए, हम आम Air Cooler की बात करें तो हमें हमें एक बार गर्मी में जब हम कूलर के सामने जाएं तो हमें अच्छा अच्छा ठंडा ठंडा हवा देता है, मजा आता है। तो हमें क्यों पैसा लगाना AC पे? फिर ऐसा क्या कर देता है AC कि हमें महंगा पड़ता है और कूलर सस्ता पड़ता है। तो आपने कूलर की सिंपल सी आपने वर्किंग देखी होगी, तो यहाँ पे फैन और साइड में पानी गिरता रहता है लगातार। तो हमारे पास जो कूलर है, Air Cooler जो है, वो सिर्फ नमी की मात्रा बढ़ाता है हवा में, हवा में नमी की मात्रा बढ़ाता है, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं करता। ओके, बात समझ रहे हो? हमारे पास यहां पे जब पानी आएगा, एयर इसके अंदर से जाएगी, तो एयर के अंदर नमी भरेगा और वो नमी वाली हवा आपके ऊपर फेंकेगा। अब हम इस चीज को बड़ा अच्छा मजा आता है कि यार आराम आ गया, लेकिन हमारी गलती क्या हो जाती है, हम उसको मतलब जब लगाते हैं ना Air Cooler, तो हम जब लगाते हैं उसको लगा देते हैं, ये देखिए सिंपल सा फंक्शन दिखा रखा है कि पानी हमारे पास है और एयर जो गर्म हवा यहाँ पे आ रही है और यहाँ पे देखेंगे तो इसके पानी को लेकर और आगे जा रही है। ठीक है, हम गलती कहाँ कर जाते हैं, Air Cooler भी बड़ी अच्छी चीज है अगर लगाना चाहिए तो, ठीक है, लेकिन दिक्कत आती है भाई साहब, हम एक बंद कमरे में पूरा इस तरह से है बंद पड़ा है। देखो हमारे पास क्या करें, पुराने टाइम में हम कभी भी पीछे जगह नहीं छोड़ते थे, ठीक है, मतलब आज भी कई एरिया ऐसा है जो जहां पे पीछे कभी घर के पीछे जगह नहीं छोड़ते। हम हम क्या करते हैं, एक कमरा बनाते हैं, रूम बनाते हैं इस तरह से बंद, एक दरवाजा सामने से, बस पीछे वेंटिलेशन का कोई भी हम मतलब जगह छोड़ते ही नहीं है कि वेंटिलेशन भी यहाँ पे हो जाए। अब ये देखिए एक छोटा सा एग्जांपल आपके लिए लाया हूं। यहाँ पे मेरे पास मान लीजिए मैंने Air Cooler जो लगाना है, मैंने अपने दरवाजे पे लगा दिया, कमरे के दरवाजे पे यहाँ पे, और पीछे से मैंने उसको कर दिया बंद। अब जब मैं एयर इसके अंदर से ब्लो करता हूं तो यही रुक जाती है, फोर्स लगा रहा हूं जा नहीं रही। अगर मैं इसको पीछे से ओपन कर देता तो यहां देखूंगा तो एयर लगातार यहां से पास हो रही है। आप वेंटिलेटेड इसको कर रहे हो, वेंटिलेशन कर रहे हो, बात समझ रहे हो। वेंटिलेटेड रूम बनाने बहुत ज्यादा जरूरी होते हैं, लेकिन हम नहीं बनाते। जब हम बंद कर लेते कमरा तो हमारे पास एयर जब है, नमी वाली हवा जब इसके अंदर जाएगी तो भाई साहब एक लिमिट होती है, पानी जितना अंदर एयर के अंदर जाता रहेगा जाता रहेगा।
बर्दाश्त करने की क्षमता इंसान की अलग अलग मतलब बहुत कम होती है, हम ह्यूमिडिटी बहुत ज्यादा बर्दाश्त नहीं कर पाते, नमी वाली हवा को बर्दाश्त नहीं कर पाते। गर्मियों में जब बहुत ज्यादा ह्यूमिडिटी बढ़ जाती है तो कितना बुरा हाल होता है हमारा। तो वो क्या करेगा, आप कभी नोट करना, Air Cooler आप स्टार्ट जब चलाओगे तो बड़ा मजा आता है, थोड़ी देर आहा बड़ा आराम सा आ रहा है, चलने चलने दो, लेकिन थोड़े टाइम बाद आपको चिप चिप महसूस होगी, हाथों को ऐसे लगेगा कैसे यार क्या अजीब सा लग रहा है, स्किन पे भी अजीब सा लग रहा है। ये क्या हो रहा है? ये हो रहा है भाई साहब ह्यूमिडिटी बहुत ज्यादा बढ़ रही है, हवा में नमी की मात्रा बहुत ज्यादा बढ़ रही है और हमारा Air Cooler इसको कंट्रोल नहीं करता, सिर्फ बढ़ाता है, कम नहीं कभी भी करता, हमेशा बढ़ाता है नमी की मात्रा को। अब आपको सर नमी की मात्रा क्या है, बस सिंपल सी बात है, आपने देखा वो, अ, नाई होते जो, अ, सैलून वाले होते हैं, तो उनके पास एक स्प्रे वाला होता है ना, पानी वाला, तो बड़ा मजा आता है ना मुंह पे मारते जब स्प्रे, तो वो हवा में आप डालो उसको, हवा में पानी गायब हो जाता है। वो कहाँ गया? हवा के अंदर मिक्स हो गया, वो नमी की मात्रा उसने बढ़ा दी। अब वो नमी की मात्रा इतनी ज्यादा बढ़ जाती है कि हमें बैठना भी मुश्किल हो जाता है, वहां पे बैठना भी मुश्किल हो जाएगा। लेकिन AC में ऐसा नहीं होता। AC में अगर आप बैठोगे तो भाई साहब आपको कभी भी नमी की मात्रा ज्यादा नहीं लगेगी, क्योंकि भाई साहब ये कंट्रोल कर रहा है। और इस तरह का माहौल लेना है तो पढ़ लो, ठीक है। इस तरह के सोफे में अपने मनपसंद पार्टनर के साथ बैठना चाहते हो, मैंने जानबूझ के ऐसी फोटो लगाई है, कुछ तो मोटिवेट हो, है ना। कोई कहीं आपको यही मोटिवेशन मिल जाए, यार उसी के लिए पढ़ लूंगा, है ना। माँ बाप के लिए पढ़ लोगे तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन किसी और के ही पढ़ लो, क्या पता यही मोमेंट आपके पास आ जाए, ठीक है। इसलिए मैंने फोटो जान के लगाई है। तो AC जो है आपको ठंडी हवा दे रहा है, प्लस नमी की मात्रा को कंट्रोल कर रहा है। वो चिप चिप बुरा हाल, वो नमी की मात्रा नहीं होगी, वो एक ह्यूमिडिटी को कंट्रोल करेगा। तो Air Cooler ह्यूमिडिटी कंट्रोल नहीं करता, AC ह्यूमिडिटी कंट्रोल करता है और साथ में एयर प्यूरिफाई भी करता है। हवा में जो मिट्टी के कण हैं, पोल्यूशन के कण हैं, उनको भी कम करता है। इसीलिए आपको हमेशा देखे मॉल्स वगैरह में जाते थे तो एक बार मुझे आज तक याद है, कभी AC में नहीं बैठे थे भाई, ठीक है, कभी हम रूम में ऐसे बैठे नहीं थे। एक छोटा सा, अ, मॉल बना था, छोटा ही था उस टाइम आजकल के हिसाब से। जब उसके अंदर गए, आराम सा एक अलग सी आनंद, एक आनंद प्राप्त हुआ, यार क्या मजा है यार AC में। मतलब ये, ये तो कभी जिंदगी में करना है यार, मेरे दिमाग में अभी आ गया, उसी टाइम आ गए, पढ़ना इतना है भाई कि ऐसा ना हो कि ये आनंद प्राप्त ना हो, ठीक है। तो वो एक जो आप फीलिंग समझ सकते हो, वो फीलिंग AC के अंदर अलग से होती है। ये आपको फीलिंग आ गई होगी AC में जब भी आप रहे हो, आप रहे हो या आपने कभी विजिट किया है बैंक्स वगैरह में, कितना आराम मिलता है। तो ये एक्चुअली में ह्यूमिडिटी कंट्रोल हो रही है। बात समझ आ गई? बेसिक डिफरेंस ये है।
ठीक है, बेसिक डिफरेंस ये है। तो ह्यूमिडिटी को कंट्रोल करना, एयर प्योरीफाई करना, टेम्परेचर कंट्रोल करना, ये सारा काम किसका है? AC का। और Air Cooler का काम का क्या है? ह्यूमिडिटी सिर्फ बढ़ाना, और दूसरा काम नहीं है। आपके लिए एक छोटा सा क्वेश्चन, अगर आप इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं और आपने रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग पढ़ा है तो मुझे ये बताइए कि हम नमी को कम कैसे कर सकते हैं, वो कौन सा पॉइंट है, एक पॉइंट का नाम है, वो आपको लिखना है, जिस पॉइंट पे जाकर नमी, हवा में से नमी निकाली जा सकती है, वो कौन सा पॉइंट होता है, उसका नाम क्या होता है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। Thank you so much. Next video में फिर से मिलेंगे। और अगर आप SSC JE की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो यहाँ पे ऐप का लिंक दे रहा हूँ, ऐप जरूर डाउनलोड करें। Thank you so much.